Welcome students, इस सवाल में है इम दिया गया है कि एक family में जो expenses होते हैं इसमें से कुछ constant है और कुछ vary करता है number of persons में So हमें देख लिए गया है कि total monthly expense अगर 4 persons है जो है Rs. 10,400 and in case of 7 persons they will arrive 15,800 क्यानना है कि इस रांडी का कॉंस्टंट मंथ्ली एक्सम्स केतना है और पर हिंट मंथ्ली एक्सम्स की सबसे पहले हम इन दो को अजिउम करेंगे करेंगे रुपीज एक्स अन इसे रुपीज वाई अब constant पाट जो है वो दोनों में नी एक हो काम, जो as per condition. आशि की मैं किस्टे इस्टेंस ऑन जा ही? को तेंग ए्यानहीी ऐा है? फसे दो फोड हुआ है उपन हैस्कोरण तो फॉआ एक उबान है। एक रूड रूर्स एक रूड येजिख रूडिस तन फॉर अंपनूट्ट निया मरा वॉट इकराश्ट निया है वार की एक लित्कुरणी है तुमले कुरण निया को कि इस जब करोण़ एक छोडम में टोटल मंत की एकस्पेंस होना चाहिए एकस प्लस सवन परसंस है तो सवन बाइच हो जाएगे तो सबने वाइच एकवल टू तो टीन थाउजंड रहना चाहिए तो यह हमारा second equation होगा है अब हम इन दोनों को solve कर सकते हैं अब क्या करते हैं कि कि किसी भी एक equation को दूसरे से subtract कर देते हैं now equation 2 minus equation 1 करने पे हमे निजेगा equation 2 is x plus 7y is equal to 15800 and equation 1 is x plus 4y is equal to 10,400 तो अगर हम सब्ट्राइट करें तो साइन चेंज हो जाएगा यहां पे xy को चैंसल हो जाएगा 7y minus 4y is 3y is equal to 10,800 minus 10,400 हो जाएगा 5,400, therefore y is equal to 5,400 divided by 3 is equal to 18,800, so हमें y मिली है, so putting y is equal to 1800 in equation 1 में अगर हम पत करें तो होगा x plus 4 into 1800 is equal to 10,400 और x is equal to हो जाएगा 10,400 minus 4 into 1800 is 7,200 इसे सब्ट्राइट करने पे हमें x का value मिलेगा 3,200, so हमें x and y अगर हो जाएगा, so constant monthly expense हो जाएगा, Rs. x is equal to Rs. 3,200 and monthly expense per head हो जाएगा, Rs. y जो किया रहा है Rs. 1800, so यह हमारा answer हो जाएगा, thank you झाल